नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। Delhi में जो कट्टर ईमानदार पार्टी की सरकार है, जो कट्टर ईमानदार शराब मंत्री हैं, उनके अब पसीने छूटने लगे हैं। डर सताने लगा है कि कहीं अब उनका ठिकाना उनके घर से हटके तिहाड़ जेल ना हो जाए, क्योंकि ED की एंट्री हो गई है और ED ने पहले ही दिन एक के बाद एक manish sisodia और केजरीवाल के करीबियों को अपने निशाने पे ले लिया। वो तमाम नाम कहां कहां ये छापेमारी हो रही है और इन लोगों के रिश्ते केजरीवाल और सिसोदिया के साथ किस तरीके के हैं, उससे आपको समझ में आ जाएगा कि अगला निशाना ED के रडार पे वो manish sisodia और केजरीवाल है। क्या हो रहा है, कुछ एक्सक्लूसिव जानकारियां हमारे पास है जिसे आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ED दरअसल कर क्या रही है। ED के सूत्र बता रहे हैं, उन्होंने कहा कि एजेंसी अब उन लोगों की पड़ताल कर रही है जिन्हें एक्साइज पॉलिसी चेंज होने के बाद सबसे ज्यादा फायदा पहुंचा, या यूं कहें कि फायदा जिनको पहुंचाया गया। सिसोदिया और केजरीवाल ने नियम कानून में जो बदलाव करके बाकायदा इन लोगों को जो फायदा पहुंचाया और उनसे जो पैसे की उगाही की, उसी की जांच आज देश के 6-7 राज्यों में 35 लोकेशंस पे हो रही है। और ये छापेमारी जो चल रही है ये Delhi, Gurgaon मतलब हरियाणा, पंचकुला, Hyderabad, मुंबई, Lucknow, कहां कहां इनके तार जुड़े हुए हैं, ये सब कच्चा चिट्ठा ED के पास आ चुका है। अब दिक्कत यह है कि manish sisodia मीडिया के सामने आए तो उनके चेहरे पे हवाइयां उड़ी हुई थी। उन्होंने कहा कि भाई सीबीआई हमारे घर आई, भाई आपके घर कोई नहीं ED आई है, आप अपने आप को कट्टर ईमानदार कहते हो तो शराब माफिया के घर पे छापेमारी हो रही है तो आप क्यों परेशान हो? आपको तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं अगर आपने कोई गलती नहीं की। और मैं आपको बता दूं, ये जो ED की छापेमारी हो रही है ये सिर्फ Delhi में जो शराब घोटाला हुआ है सिर्फ उसको ही नहीं, बल्कि पंजाब में यही लोग, यही अमनदीप ढल, यही तेलंगाना से वो जो शराब माफिया कार्टेल जो Delhi में नीतियां बना रहा था, वही पंजाब में भी है और इसलिए पंचकुला में पंजाब के आबकारी विभाग के अधिकारियों के घर भी ईडी पहुंच चुकी है और वहां पूछताछ चल रही है, छापेमारी का काम चल रहा है। पाँच छह घंटे बीत चुके हैं, आज सवेरे से ही ये सब हो रहा था। ईडी वाले क्या बता रहे हैं? एजेंसी अब उन लोगों की पड़ताल कर रही है जिन्हें एक्साइज पॉलिसी चेंज होने के बाद सबसे ज्यादा फायदा पहुंचा है। साथ ही उन लोगों पर भी छापेमारी कर रही है जिन पर यह आरोप है कि उन्होंने सरकारी कर्मचारियों को पैसे दिए। परिवर्तन निदेशालय के सूत्रों के मुताबिक उनकी जांच में तकरीबन 800 करोड़ की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। कुछ इवेंट कंपनी का शेल कंपनी की तरह इस्तेमाल किया गया। अमित अरोड़ा 23 कंपनियों के मालिक हैं जिनमें बड़ी रिटेल्स भी शामिल है। अमित अरोड़ा पूर्व में करीब 37 कंपनियों से डायरेक्टर और इनडायरेक्ट तरीके से जुड़ा हुआ था। कौन है ये अमित अरोड़ा? ये सिसोदिया का मित्र है। इसके ऊपर बहुत, और ये सब के सब जहां जहां ये छापेमारी चल रही है, सीबीआई की चार्जशीट में ये सब आरोपी बने हुए हैं, चाहे वो मारवा हो, चाहे वो पिल्लई हो, चाहे वो विजय नायर हो, चाहे ये अमित अरोड़ा हो, ये तमाम लोग जहां जहां आज छापेमारी और उनके ठिकानों पे हो रही है, सबके क्लोज रिश्ते सिसोदिया और केजरीवाल के साथ हैं। मतलब ये ईडी ने चुन चुन के एक एक सिसोदिया के दोस्तों और इस पूरे गैंग के ऊपर छापेमारी आज कर रही है। क्या बताया जा रहा है, कुछ डिटेल्स हैं कि जिन लोगों के ऊपर क्या-क्या कार्रवाई हो रही है और क्यों हो रही है, इसके बारे में ईडी के सूत्र बता रहे हैं कि एफआईआर में दर्ज आरोपी विजय नायर, मनोज राय, अमरदीप ढल, समीर महेंद्रू आबकारी नीति के निर्धारण और लागू कराने और गड़बड़ियों में शामिल थे। मतलब आप समझिए, ये लोग जो सेल कंपनी चला रहे हैं, जो इवेंट कंपनी चला रहे हैं, जिनकी कंपनियों के जरिए पैसे की हेराफेरी हुई, ईडी के अधिकारी बता रहे हैं कि उनके पास पुख्ता सबूत है कि इन लोगों ने न सिर्फ पॉलिसीज बनाई, पॉलिसी बनाने का काम सरकार का है। सरकार की तरफ से एक कमेटी बनाई गई थी, उस कमेटी ने इस कट्टर ईमानदार केजरीवाल और सिसोदिया को अपने रिकमेंडेशंस भी दिए थे।
और जब सिसोदिया ने नई पॉलिसी लागू की तो जो सरकार के कमेटी के द्वारा जो जो बातें कही गई उसको ताक पे रख दिया और मित्र मंडलियों ने जो कहा कि कैसे लूट मचानी है उसको बाकायदा manish sisodia ने फॉलो किया। क्या अमित अरोड़ा, दिनेश और अर्जुन पांडे सिसोदिया के करीबी थे। ये सभी आरोपी अधिकारियों के लिए शराब लाइसेंस होल्डर से जमा हुए पैसे को मैनेज करते थे। वहीं आरोपी Arun Ramachandran Pillai विजय नायर के माध्यम से समीर महेंद्रू से आरोपी अधिकारियों को पैसा पहुंचाने का काम करता था। इनका कोई काम धंधा नहीं है। इन लोगों को इस पूरे नेटवर्क में इसलिए डाला गया, ये केजरीवाल और सिसोदिया ने अपने लोगों को इसलिए डाला जो आम आदमी पार्टी में काम करते हैं। वो साफ-साफ बताते हैं कि ये तो ये सारे लोग, ये केजरीवाल के इतने करीब की वो सारा मीडिया प्लान ये विजय नायर बताता था। और जैसे ही सीबीआई ने अपनी तहकीकात शुरू की, ये भाग गया, हिंदुस्तान छोड़ के अमेरिका भाग गया। क्या और बताया जा रहा है? आरोप है कि अर्जुन पांडे ने विजय नायर के जरिए समीर महेंद्रू से 2 से 4 करोड़ रुपए की बड़ी रकम कैश में ली थी। जांच एजेंसी ने इंडो स्पिरिट के एमडी समीर महेंद्रू के ठिकाने पर भी छापा मारा है। ये Delhi के जोरबाग इलाके में रहते हैं। उन पर 1 करोड़ रुपए राधा इंडस्ट्रीज के राजेंद्र प्लेस स्थित यूको बैंक के अकाउंट में ट्रांसफर करने का भी आरोप है। पैसा करोड़ों में इधर से उधर जा रहा है। ये पैसे कि जो उसको कहते हैं कि इन्वेस्टिगेशन में मनी ट्रेल, उसी को खंगाल रही है। ऑलरेडी ईडी और सीबीआई के पास सारा कच्चा चिट्ठा, सारी जानकारी है। पैसे कौन लेता था, कहां से आता था, कैसे कन्वर्ट होता था, कैसे कैश में उसको लेकर के ये लोग कहां कहां पहुंचाते थे, ये सारी चीजें ऑलरेडी जांच एजेंसियों की जानकारी में है। ये जो manish sisodia कह रहा है कि हमारे घर में कुछ नहीं मिलेगा, हमारे घर में तो कुछ नहीं है, सीबीआई वाले आए, ईडी का भी स्वागत है, वो तो स्वागत तब होगा जब इन लोगों को, और मैं आपको बता दूं जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूं अभी ये खबर आई है कि 2-3 लोगों को ईडी अपने साथ उठा के लेके चली गई है पूछताछ के लिए। ये ईडी में जब पूछताछ होगी जब वहां से जो डिटेल्स आएंगे, यकीन मानिए ना तो manish sisodia बचने वाला है और ना ही केजरीवाल बचने वाला है। क्यों? क्योंकि ये पूरा प्लान कैसे रचा गया, कैसे क्या हुआ। अब देखिए ईडी वाले पहुंच गए कहां? Hyderabad. Hyderabad में क्यों? क्योंकि आपको शुरू से capital TV के जो दर्शक होंगे उनके शुरू से हम बता रहे थे कि किस तरीके से Hyderabad से टीम आती थी रात के अंधेरे में प्राइवेट चार्टर्ड प्लेन से, और ओबराय होटल के अंदर एक स्वीट बुक होता था और वहां ये तमाम शराब के व्यापार से जुड़े हुए लोग बैठ करके ये तय करते थे कि Delhi में कैसे शराब की नदियां बहाई जाए और कैसे लूट मचाई जाए। और इसलिए जो खबर आ रही है कि तेलंगाना की राजधानी Hyderabad में रॉबिन डिस्टिलरीज प्राइवेट लिमिटेड से जुड़े निदेशकों और व्यक्तियों के ठिकाने पर छापेमारी हो रही है। ईडी ने Hyderabad के छह जगहों पर छापेमारी की है। इस दौरान Arun Ramachandran Pillai समेत पांच अन्य के घरों की तलाशी ली जा रही है। बोइनापल्ली, अभिषेक राव, सुदनी सृजन रेड्डी जो एक कांग्रेस के शीर्ष नेता और सांसद के रिश्तेदार हैं, गांद्रा प्रेम सागर ये टीआरएस के एमएलसी से संबंधित हैं, इनके घरों पे और इनके कार्यालयों पे तलाशी ली जा रही है। रॉबिन डिस्टलरीज मुख्यालय की भी तलाशी ली जा रही है। ये नाम आप याद रखेंगे। ये रामचंद्रन पिल्लई, ये बहुत ही खासम खास, ये किंग पिन है इस पूरे इस गेम का, क्योंकि इस तरह की पॉलिसीज न सिर्फ इन लोगों ने Delhi में लगाई, इनकी प्लानिंग पंजाब की भी है, इनकी प्लानिंग उन तमाम राज्यों में भी है जहां पॉलिटिकल पार्टीज प्रधानमंत्री मोदी से 2024 के लिए फंड इकट्ठा कर रही है। ये न सिर्फ Delhi को तबाह और बर्बाद कर रहा है, लूटने में लगा हुआ है, बल्कि विपक्ष के और भी सरकारों को यह तरीका बता रहा है कि किस तरीके से। और मैं आपको बता दूं, ये नटवर लाल केजरीवाल, ये इनकम टैक्स में इसने काम किया है। कानून के सारे दांव पेच ये समझता है, सारे लूप होल्स को भी जानता है, कहां कब कैसे कहां पे कानून का इस्तेमाल या कानून को झांसा देना है वो अच्छी तरह से इसे मालूम है। इसलिए इसे पकड़ना थोड़ा मुश्किल तो होगा, लेकिन जो ईडी के सूत्र बता रहे हैं कि जिस हिसाब से मनी ट्रेल का जो पता चला है और जिस हिसाब से अपने दोस्तों के जरिए इसने ये सारे कारनामे को अंजाम दिया है और जो शेल कंपनियों का पता चला है उसमें घोटाले को साबित करना और manish sisodia और केजरीवाल के गिरबान को पकड़ना ये ज्यादा मुश्किल काम नहीं होगा। हमारी नज़र इन खबरों पर बनी हुई है। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।